जय हिंद दोस्तों, <clears throat> स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BN Singh classes में। जो एंशिएंट हिस्ट्री के हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। अभी हम लोग सातवाहन जो डायनेस्टी है उससे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, दस क्वेश्चन हमने इसके पहले वाले पार्ट में हमने सॉल्व कर लिया है। इस वाले पार्ट में अगला हम लोग इलेवन से ट्वेंटी तक सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ जो हमारा चैनल है BN SINGH CLASSES, उसे प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें, हमारे जो भी वीडियो हैं उनको लाइक करें। ठीक है, चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, Who composed Nasik inscription in which achievements of Gautamiputra Satakarni were recorded? Option है आपका गौतमीपुत्र सातकर्णी, सर, सरकर्णी, कान्हा, गौतमी। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो नासिक इंस्क्रिप्शन है वो किसने कंपोज किया था? गौतमीपुत्र सातकर्णी जो रूलर थे सातवाहन डायनेस्टी के, उनकी अचीवमेंट इसमें बताया गया है। तो आंसर है गौतमी। ठीक है, देखिए जो गौतमी थी, गौतमी बालश्री, बलश्री इनका पूरा नाम था गौतमी बलश्री। और गौतमी बलश्री जो थी वो माता थी, मतलब माता थी गौतमी पुत्र सातकर्णी की। और इन्होंने ही नासिक इंस्क्रिप्शन जो था, जो नासिक अभिलेख था, उसे बनवाया था। जो सातवाहन डायनेस्टी थी, सातवाहन डायनेस्टी का अगर हम सबसे पावरफुल राजा बोले, सबसे इम्पोर्टेंट राजा बोले, तो वो आपके गौतमी पुत्र सातकर्णी थे। ठीक है, गौतमी पुत्र सातकर्णी जो थे, इनका टाइम पीरियड था 106 एडी से 130 एडी, 130, ठीक है, लगभग 24 साल का इनका कार्यकाल था। और ये जो इंस्क्रिप्शन है नासिक अभिलेख से पता चलता है कि जो ये सातकर्णी थे, मतलब गौतमी पुत्र सातकर्णी थे, नासिक प्रशस्ति से पता चलता है कि ये जो शासक थे, ये आपके अपरंता, ठीक है, और आपका जो सदर्न एरिया था उसका अवंती हो गया, आकारा हो गया, ठीक है, वो सब एरिया इनका, इनके अंडर में आता था। और इसी नासिक अभिलेख से पता चलता है कि जो साक के रूलर जो नहपान थे उनकी इन्होंने ही हत्या की थी, मतलब साक के रूलर को इन्होंने डिफीट किया था, हराया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, Simuka was an Indian king and the founder of which among the following dynasty? Satavahana, Kadamba, Ganga, Kakatiya. Answer है आपका ए, सातवाहन। ठीक है, देखिए मौर्य डायनेस्टी जब ख़त्म हुई, मौर्य डायनेस्टी के बाद एक तरह से हम देखें तो पूरे मतलब एरिया पे एक तरह से आ, मतलब पूरा मतलब अशांति फैल चुकी थी। बहुत एरिया के लोग अलग-अलग राज्य से, यवन जो आपके ग्रीक थे उन्होंने इन्वेड किया, सिंथियन इन्वेड किए, मतलब बहुत अलग-अलग लोग आके इन्वेड कर रहे थे भारत को और वहाँ पे अपना शासन स्थापित कर रहे थे।
सातवाहन जो था एक इंडियन डायनेस्टी थी और जो आपके शाक्य थे, ग्रीक थे, ये सब फॉरेनर थे। तो इसके पहले एक और आ, मतलब बीच में एक और आपका छोटा सा डायनेस्टी आया था जिसका नाम था कण्व डायनेस्टी, ठीक है। और ये जो कण्व डायनेस्टी थी, कण्व वंश था, इसको थर्टी बीसी में जो इसका राजा था इसका नाम था सुशर्मन, सुशर्मन की हत्या की सिमुक ने, और सिमुक ने हत्या करके सातवाहन डायनेस्टी का निर्माण किया, मतलब founding founding of Satavahana dynasty. और जो सातवाहन डायनेस्टी थी, पुराणों में इसका नाम आंध्र और जो अभिलेख है उसमें सातवाहन मिलता है, इसीलिए इसे आंध्र सातवाहन डायनेस्टी भी कहा गया है, ठीक है। और इसका लगभग आपका टाइम पीरियड है थर्टी बीसी से लेके आपका दो सौ पचास एडी तक, ठीक है। तो एडी सातवाहन डायनेस्टी की स्थापना सिमुक ने की थी और इसका राजधानी था प्रतिष्ठान, ठीक है, राजधानी प्रतिष्ठान। अगला क्वेश्चन है, the silver coins of which among the following king carried portrait of bilingual legends which were inspired by the Kshatrapa types. Satavahana, Kushan, Gupta, Maurya. Answer है आपका सातवाहन, ठीक है। देखिए सातवाहन डायनेस्टी के अंतर्गत जो सतकर्णी राजा हुए, उनके द्वारा जो पहली बार जो राजा का हेड होता था, चेहरा होता था, वो लगाया गया। उसके पहले जो भी सिल्वर कॉइन्स या जो भी कॉइन्स इशू किए गए थे सातवाहन डायनेस्टी की तरफ से, वो दोनों तरफ आपके बाइलिंगुअल यानी द्विभाषी थे। एक तरफ आपका प्राकृत लैंग्वेज होता था, एक तरफ प्राकृत लैंग्वेज में लिखा जाता था और दूसरी तरफ एक साउथ इंडियन जो भी उस समय का था, जैसे एग्जांपल में आप ले लीजिए तमिल लैंग्वेज, ठीक है, तो उसमें लिखा जाता था, बाइलिंगुअल भाषा में, मतलब द्विभाषी होते थे, ठीक है। और जो आपके सतकर्णी फर्स्ट जो राजा हुए, सतकर्णी फर्स्ट के ने सबसे पहले जो चेहरा होता था राजा का, हेड होता था, उसको उस पर बनाया जाने लगा, ठीक है। अगला question, which among the following is not correctly matched? Maurya empire Maurya, Shunga dynasty Pushyamitra Shunga, Satavahana dynasty Gautamiputra Satakarni, all of correct. Answer है आपका सी। देखिए मौर्य एम्पायर मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था, पूरा नाम है यहाँ पे सी जी मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य इसके संस्थापक थे। शुंग डायनेस्टी पुष्यमित्र शुंग, यानी कि जो अंतिम राजा जो थे बृहद्रथ, उनकी हत्या जो उनके ही सेनापति थे पुष्यमित्र शुंग, उन्होंने उन करके शुंग डायनेस्टी की स्थापना की थी, अंतिम मौर्य शासक की हत्या करके। और जो सातवाहन डायनेस्टी थी गौतमीपुत्र सतकर्णी उसके सबसे इंपॉर्टेंट राजा थे, सबसे पावरफुल राजा थे, बट वे संस्थापक नहीं थे सातवाहन के, सातवाहन के संस्थापक थे सिमुक, ठीक है, संस्थापक थे सिमुक, तो इसीलिए जो आपका तीसरा ऑप्शन है ये गलत है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, Kavi Vatsal was a title assumed by a king belonging in which of the following dynasties. जो कवि वत्सल एक टाइटल लिया गया था राजा के द्वारा, वो कौन से डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? पुष्यभूति, पल्लव, मौर्य, सातवाहन। तो आंसर है आपका सातवाहन, ठीक है। जो सातवाहन डायनेस्टी के जो राजा थे जिनका नाम था हाल, ठीक है, राजा का नाम था हाल, इन्होंने टाइटल एज्यूम किया था कवि वत्सल, कवि वत्सल, और इन्होंने रचना की थी जिसका नाम था गाथा सप्तशती, सप्तशती, गाथा सप्तशती नाम की रचना इन्होंने किया था, और राजा हॉल, ठीक है। इनका अगर हम लोग देखें तो ये आपके सेकंड राजा थे सातवाहन डायनेस्टी के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, who among the following assume the title of Shakya Yavan Pallava Dushasan, destroyer of Shakya Yavan and Pallava and Trish Mudri Pittoyavan, one horse whose sorry one whose whose horses as had drunk water from three oceans. तो <clears throat> जो आपके शाक्य यवन और पल्लव जो थे उनके डिस्ट्रॉयर, उनके ख़त्म करने वाले, और जो उनका घोड़ा जो तीन समुद्रों का पानी पिया हो, किसने एज्यूम किया था टाइटल? गौतमीपुत्र सातकर्णी, शिमुक, रुद्रदमन, विजय। आंसर है आपका गौतमीपुत्र सातकर्णी, ठीक है। देखिए जो आपके गौतमीपुत्र सातकर्णी थे, हमने पहले ही बताया है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत पावरफुल राजा थे आपके सातवाहन डायनेस्टी के। इनकी जो माता थी गौतमी, माता गौतमी ने जो नासिक इंस्क्रिप्शन जो बनवाया था अपने बेटे गौतमीपुत्र सातकर्णी के अचीवमेंट्स को उसमें लिखवाया था, उसमें लिखवाया था कि जो डिस्ट्रॉयर यानी कि जो शाक्य यवन और पल्लव जो साम्राज्य थे, इनको डिस्ट्रॉय, इनको ख़त्म करने वाले जो राजा थे वो थे गौतमीपुत्र सातकर्णी। और नासिक अभिलेख से ही पता चलता है कि उसमें लिखा गया है, इनकी माता ने लिखवाया था कि ये एकमात्र ब्राह्मण थे, अद्वितीय ब्राह्मण थे। और उसी से पता चलता है कि जो नहपान <clears throat> जो राजा थे शाक्य डायनेस्टी के, उनकी हत्या करके जो शाक्य डायनेस्टी उस एरिया में था उसको उन्होंने ख़त्म कर दिया था। तो अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले प्लीज़ जो हमारा चैनल है BN SINGH CLASSES, उसे आप लोग सब्सक्राइब करें, हमारे जो भी वीडियोज़ हैं उनको लाइक करें और उसे शेयर करें, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, which among the following dynasty is credited for stabilising peace in the country after the decline of Maurya empire? Pallava, Chola, Satavahana, Vakataka. Answer है आपका सातवाहन।
देखिए, बताया थे कि जब आपका मौर्य एम्पायर जब ख़त्म हुआ था, क्योंकि अशोका के बाद से एक तरह से हम लोग देखें तो जब अशोका का टाइम पीरियड ख़त्म हुआ तो अशोका के बाद से ही जो मौर्य एम्पायर था वो डिक्लाइन उसका होना मतलब एक तरह से ख़त्म होना शुरू हो गया था। उसके बाद जो भी उसके राजा हैं बहुत वीक राजा थे, सक्सेसर बहुत वीक थे। उन्होंने जो भी एरिया गेन किया गया था अशोका के द्वारा उसको उन्होंने कंट्रोल नहीं कर पाए, उसको आ, मतलब उसको अपने मतलब होल्ड नहीं कर पाए, होल्ड नहीं रख पाए उस पर। और अशोका के जो बहुत सारे जो पॉलिसी थी उन पॉलिसीज़ की भी प्रॉब्लम था। जाहिर सी बात थी कि जो अशोका थे उन्होंने जो युद्ध नीति थी, युद्ध जो आ, कैसे कहते हैं उसको उन्होंने ख़त्म ही कर दिया था कलिंग कलिंग वार के बाद। और एक तरह से उन्होंने धम्म नीति अपनाई थी। और बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से देखें तो जो बुद्धिज़्म जो धर्म था, बौद्ध धर्म जो, जो धर्म था उसको बहुत ज़्यादा प्रश्रय दिया जा रहा था अशोका के द्वारा, और अशोका ने बुद्धिज़्म को अपना भी लिया था। इससे बहुत सारे जो ब्राह्मण थे वो उससे नाराज़ हो गए थे। और ऐसा माना जाता है कि इसी नाराज़गी की वजह से ही जो पुष्यमित्र शुंग जो सेनापति थे बृहद्रथ के, अंतिम राजा जो थे मौर्य डायनेस्टी के, वो एक ब्राह्मण ही थे और उन्होंने इसी वजह से हत्या भी कर दी थी। तो एक तरह से अशोका के बाद मतलब एक तरह से देखिए तो डिस्ट्रॉय मतलब एक तरह से डिक्लाइन होना शुरू हो गया था। और जैसे जैसे मौर्य डायनेस्टी ख़त्म होती चली गई, फिर पूरा मतलब कह सकते हैं कि पूरे एरिया में एक क्यास फैल गया, मतलब एक प्रॉब्लम फैल गई, एक वैक्यूम क्रिएट हो गया, जहाँ पे जिसको आ, मिल रहा था वही लूट रहा था, स्थाप अपना मतलब अपने मतलब चीज़ों को कंट्रोल कर रहा था, नए नए साम्राज्य बन रहे थे, इधर से इन्वेजन उधर से इन्वेजन। तो उस बीच में जो आपके सातवाहन जो था, ये एक इंडियन डायनेस्टी थी और इन्होंने कंट्रोल किया और एक शांति स्थापित करने की कोशिश की, ठीक है। अगला है what was the name of the जजेस and judicial officer in Satavahana dynasty? Amatya, Rajjuk, Bhoj, Gamika. Answer आपका रज्जुक। ये जो आपका रज्जुक थे, जो आपके जजेज और जुडिशियल ऑफिसर होते थे, जो आपके न्यायिक और जो जजेज होते थे न्यायाधीश, उनको रज्जुक कहा जाता था। और ये आपका जो रज्जुक नाम था ये आपका मौर्य डायनेस्टी में भी मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which are the following succeeded Maurya in the Deccan and the central India? Shunga, Kanva, Satavahana, none of the above. Answer है आपका सातवाहन, ठीक है। देखिए जो आपका शुंग और कण्व जो थे मौर्य डायनेस्टी के बाद इन लोगों ने नॉर्थ इंडिया में कैप्चर किया। जो नॉर्थ इंडिया वाला जो एरिया था वो कण्व और शुंग डायनेस्टी के द्वारा, जो पुष्यमित्र शुंग और कण्व डायनेस्टी, सुशर्मन, ये लोग जो थे, इन लोगों के द्वारा नॉर्थ इंडिया जो था, नॉर्थ वाला जो पार्ट था वो कैप्चर कर लिया गया था। लेकिन जो आपका सेंट्रल इंडिया और जो डेक्कन वाला एरिया था वो सातवाहन ने उसको कैप्चर किया था, ठीक है। जो आपके सातवाहन जो राजा थे उसको कैप्चर किया था। लेकिन मौर्य डायनेस्टी के ख़त्म होने के बाद और सातवाहन के कैप्चर करने के बीच में लगभग आपका सौ साल का गैप है।
ठीक है, सौ साल का गैप है। तो ये सौ साल एक तरफ से देखिए तो वैक्यूम क्या था, मतलब जो मन आ रहा था वही आ रहा था, जा रहा था, कभी किसी के हाथ में कभी किसी के हाथ में। और लास्ट क्वेश्चन है कि the earliest Satavahana inscription belong to which of the following centuries, first, second, third, fourth. Answer है आपका फर्स्ट सेंचुरी बीसी। जो शुरुआती के जो सातवाहन इंस्क्रिप्शन जो बने थे वो आपके फर्स्ट सेंचुरी बीसी से बिलोंग करते हैं। और फर्स्ट सेंचुरी बीसी के अंतर्गत जो सातवाहन ने जो कण्व को जो हराया था, क्योंकि हमने पहले ही बताया था कि कण्व जो डायनेस्टी थी उसके अंतिम राजा जो सुशर्मन थे उनकी हत्या जो सातवाहन डायनेस्टी के जो संस्थापक थे सिमुक, उन्होंने की थी और थर्टी बीसी के आसपास, और हत्या करके उन्होंने एक नए स्थापना, एक नए साम्राज्य की स्थापना की सातवाहन डायनेस्टी, और उन्होंने उनको डिफीट किया और एक अपना शासन स्थापित किया। ठीक है, जो आपका सेंट्रल इंडिया वाला जो पार्ट है, मध्य भारत, वहाँ पे इन्होंने अपना एक साम्राज्य स्थापित किया। तो ये इस तरह से देखें तो सातवाहन डायनेस्टी के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हम लोगों ने कवर कर लिया है। इसके बाद और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, thank you.